प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे C Ko च kab padhte hai, C Ko च kab padhte hai। देखिए और समझते हैं। यदि किसी शब्द में सी के बाद एच होगा, यदि किसी शब्द में सी के बाद एच होगा वहाँ पर C Ko च पढ़ा जाएगा। यदि किसी शब्द में सी के बाद एच होगा तो वहाँ पर C Ko च पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए यहाँ पर देखिए, आपके सामने है सी के बाद एच है तो हम इसे च पढ़ेंगे। तो इसका संपूर्ण उच्चारण करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि एम ए को हम क्या पढ़ते हैं। एम ए को हम माँ पढ़ेंगे, आर को रो पढ़ेंगे और सी एच को च पढ़ेंगे। तो यह हुआ मार्च। देखिए एक बात फिर से, यदि किसी शब्द में सी के बाद एच होगा तो वहाँ पर C Ko च पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए आपके सामने है सी के बाद एच है तो हम इसे च पढ़ रहे हैं। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में सी के बाद एच हो तो C Ko च पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर, यहाँ पर सी के बाद एच है तो हम इसे च पढ़ रहे हैं। तब सी एच ए को हम चे पढ़ेंगे, एन को हम नौ पढ़ेंगे, जी को हम ज पढ़ेंगे, तो हम इसे पढ़ते हैं चेंज। और मार्च वाला आपको समझा दिया गया था। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.